इस बीडियो के माध्यम से हिंदुस्तान के हर मादबाप से एक सवाल सिर्फ बेटियों पर पावंदी क्यों जब बेटी खर से निकलती है तो कहते हैं मड़र्न कपड़े पहन कर मत जाओ लेकिन बेटों से ये क्यों नहीं कहते हैं कि अपने नजरों में गंदगी मतला या साफ बेटी से कहते हैं कि घर की इजद खराम मत करो लेकिन बेटों से ये क्यों नहीं कहते हैं कि किसी की घर की इजद से खेरवार करो हर वक्त रखते हैं नजर बेटी के फोन पर लेकिन ये क थे पीज़ हो नहीं दिखते हैं म्मक्राजी र च Lazic उलेंट या इसे मों पर इंप किसी लटके से बाल करते है कर जो भाई अपने पहलं हो छड़काता है वहीं ख़र में महौ वां के सामने अपने गल्फरंड के किस्टे हसास कर सुना करें। बेटा घुमे गर्फेंड के साथ तो करते हैं ऐसे बड़ा हो गया। लेकिन बेटी अपने दुस्तों से भी बात करें। तो करते हैं लोग बेटी बेसारू हो गई है। फॉज देखेगा तो क्या सोचेगा। सबकी ना कर जाएगी। पहले घर में सोसण बंद कीजिए, फिर सिकायत करना समाथ से हर माबाब से निवेदर हैं कि बेटी को पढ़ाये, दिखाये, बहादूर बनाये उन्हें भी खुल कर जिने का अधिकार है इस दो हर बेटों से कहें कि वो बेटीयों की इज़त करें क्योंकि बेटी है तो पल है, एक कलम जवरुक्ता क्यों है, जाहीं जाहीं